कि हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंड्स वीडियो क्लास में मैं शेयर करूंगा एक बहुत ही इंपोर्टेंट नोटिस SSC CPU एक्जाम के रिगार्डिंग एक्जाम 2018 का फस्ट पेपर था उसको पोस्ट पॉर्ण कर दिया गया है और यह ऑफिसल नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं यहां पर सामने आपके ऑफिसल नोटिफिकेशन है इंपोर्टेंट नोटिस लखा हुआ है और जो एक्जाम आपका चार जून से दस जून तक होना था उसको administrative regions की वज़े से उसको पोस्ट पॉर्ण कर दिया गया है इसमें साइद ऐसा हुआ है कि administrative region का मतलब है कि vendor जो होते हैं जो exam को conduct कराते हैं जो companies ठेका लेती हैं उनको इनोंने SSC ने साइद चेंज किया है क्योंकि SSC को अंदेशा था कि शायद इस बार भी कोई बड़ा scam create हो सकता है और student problem create कर सकते हैं तो इस बार SSC जो है वो कोई भी chance नहीं लेना चारही और साहे दोनोंने अपना vendor change किया है तो एक अच्छी news हो सकती है students के लिए क्योंकि student को ज़्यादा time मिल जाएगा इसमें 20 से 25 देन या एक महिने तक यह delay हो सकता है और इसका effect CGL प लेकिन वो भी change हो सकता है CGL tier 1 change हो सकता है CPO का notification आपके सामने है under secretary की तरफ से इसको postpone कर दिया गया है जो 4 June को आपका exam था अब वो उसकी आगे date आएंगी fresh dates आएंगी और जो fresh dates आएंगी जो नई dates आएंगी उसको भी यह SSC notify करेगा और इसके बारे में मैं आपको inform करूंग इसका वीडियो बना के चैनल पर मैं upload करूंगा जो भी नई dates आएंगी तो अभी के लिए information यह है कि SSC CPO 2018 को एक्जाम था उसको postpone कर दिया गया है लेकिन ध्यान रखिए कि इसको cancel नहीं किया गया है पोस्ट पॉन किया गया है और इसका exam होगा 20-25 दिन बाद या 1 मेने तो जो sincere student है जो अपनी तयारी कर रहे हैं उनको और जदा time मिल जाएगा preparation के लिए और सफ़ता के chances definitely उनके बढ़ जाएंगे तो यह यहां पर आप important notices का देख सकते हैं तो इसी के regarding यह video मैंने बनाया था इसको share करना चाहता था हमें आपके साथ तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगा next video class में next update के साथ thank you